हेलो एवरिवन वेलकम टो माई चैनल देखे फ्रेंड्स आज मैं आपको बिलकुल ही ये नई तरीके की सोक्स बनाना सिखाऊंगी ये देखिए ये चार और पांच नमबर पैर में बहुत ही आसानी से आ जाएगी और ये देखे इसमें मैंने अंगुठा नहीं बनाया है अग विगनर्स भी इसको आसानी से बना लेंगे जिसको बनाना नहीं आता उल्टा सीधा बनाना आता है वो भी इस सोक्स को आसानी से बना लेगा लेकिन प्लीज डिजाइन को समझने के लिए वीडियो को आप एंड तक देखिए तब ये डिजाइन आपकी समझ में आएगा कि इसको मैंने कैसे बनाया है और फ्रेंड्स अगर यह आपको पसंद आया है तो प्लीज इसे जल्दी से लाइक कर लीजिए चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मि जाती है इस सोक्स में आप बहुत ही अच्छे से उसका यूज कर सकते हैं यह देखिए हम बिल्कुल सिंगल थ्रेड से मैं आपको बताऊंगी फ्रेंड्स की हम इसमें फंदे कैसे डालेंगे यह देखिए और यह हम 81 फंदे डालोंगी फ्रेंड्स में इसमें और 4 और 5 12 ने इसमें फंदे डालने है यह दो इसमें हम 81 फंदे डाल लेंगे यह मैं थोड़ा सा ही डाल के आपको दिखाऊंगी यह देखिए ऐसे हम इसमें फंदे डाल लेंगे फंदे डालने के बाद यह देखिए इसको हम उल्टा उल्टा बनाएंगे आप इसको सीधा सीधा भी बना सकते हो लेकिन मुझे कमफर्टेबल लगता है कि उल्टा बनाना यह देखिए सारे ही फनदे हम यह ऐसे उल्टे उल्टे बना लेंगे, द्यान से देखिए जितने भी आप फनदे डालो जोड़े से फनदे डाल के एक फनद आप extra डाल लीजिए यह देखिए और किनारे वाले को हम सीधा बना देंगे यहाँ पे एक चेन सी बनती जाएगी यह देखिए अब आ गए हम दूसरी साइड में फर्स्ट वाले को ऐसे ही उतार लेंगे और यह फिर से हम ऐसे सारे इफंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे यह देखिए किनारे बाले को फिर से हम सीधा बना देंगे दूसरी साइड आगे ऐसे ही हम बनाएंगे देखिए फ्रेंट्स दो रो मेने उतारी है तो एक लाइन हमारी यह बन गई है यह देखिए दोनों साइड से इस साइड से भी और इस साइड से भी और फ्रेंट्स मैं इ ऐसे 81 फंदे डालने के बाद मैं यह 12 लाइन बनाऊंगी यह वाली 24 हम रो उतार लेंगे और अगर यह लाइन गिनो तो यह 12 लाइन में बनाऊंगी यह देखिए यह 12 लाइन मैंने इसमें बना ली हैं यह देख सकती हो आप एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और बारा और यह हमारी सीधी साइड है तो देखिए सीधी साइड से इस थ्रेड को हम यही पे छोड़ देंगे और यह सारे फंदे हम इस निडल में ऐसे उतार लेंगे तो फ्रेंड्स मैं इसमें 40 फंदे मैं इसमें ऐसे ही उतार लोंगी एक, दो, तीन, चार, आठ फंदे मैं ने उतार लिये हैं बाकी के भी मैं सारे फंदे इसमें हाफ फंदे मैं इसमें ले लोंगी यह देखिए 40 फंदे मैंने इस साइड ले लिये हैं यह एक फंदा एक्स बना दीजिए ये हमारा जो बीच का एक्स्ट्रा फंदा था ये वो वाला फंदा है इसकी आप यहाँ पे नोट लगा दीजिए अब यह देखिए और हम यहीं से वापस मुड़ जाएंगे इसकी यहाँ पे हमने अब दुबारा एक बार इसको हम फिर से इसको बना देगे कलर हमारा यहाँ पे एड हो गया है अब देखिए ये इस साइड से हम दो फंदा इसमें ऐसे गटा देगे इस साइड मुड़ जाएंगे दोनों साइड से हमने एक एक फंदा इसमें लेना है इसको ऐसे ही उतार लेंगे द्यान से देखिए और अब हम सिधा सिधा बनाएंगे सीधा सीधी तरफ से सीधा और उल्टी तरफ से उल्टा ये देखिए और दो फन दे और सीधी पिछे की बैक साइड से ये देखिए ऐसे हम इसमें घटा देंगे इस साइड आगे इस साइड से फिर से हम इसको उतार लेंगे और ये हम बनाएंगे दो हम और इसमें से घटा देंगे इस साइड आएंगे तो इस साइड से घटा देंगे फिर हम यहीं से वापस मुड जाएंगे ये देखिए फस्ट वाले को ऐसे ही उतार लेंगे और ये हम ध्यान से देखें फ्रेंड्स बिगनर्स को कई बार प्रोग्लम हो जाती है ये सिधा बना दिया इसको भी हम सिधा बना देंगे और बैक साइड से यहां से दो फंदे का एक कर देंगे फिर हम यहीं से वापस है मुड़ जाएंगे फस्ट वाले को ऐसे ही उतार लेंगे और ये हम बना देंगे ये देखें ऐसे ही हम इसमें उपर तक बनाते जाएंगे दो फंदे का फिर से हम एक कर देंगे इस साइड आ जाएंगे सोरी थ्रेड हम पीछे ही रखेंगे इसको ऐसे ही उतार लेंगे फस्ट वाले को और ये हम सारे फंदे सीधे बना देंगे तो फ्रेंड्स दोनों साइड से हमारा एक-एक फंदा गठता जाएगा और उपर हमारे फोटी फंदे बच जाएंगे जिस पे हम उपर बोडर बनाएंगे ये देखें दो फंदे हम ऐसे निल डाली बैक साइड से फिर से हम ऐसे गठा देंगे फिर यहीं से वापस मुड़ जाएंगे ऐसे ही उतारेंगे फस्ट वाले को ये देखिए सेम आपने ऐसे ही बनाना है दोनों साइड से ये देखे ये उल्टी साइड है तो हम ऐसे उल्टा इसको गठा देगे ऐसे ही आपने इसको गठाते हुए उपर तक जाना है ये देखिए बीच में हमारे डिजाइन डलता जाएगा और दोनों साइड से एक एक फंदा हम गठाते हुए उपर की तरफ जाएंगे फोटी फंदे बच जाएंगे उसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगी हमें आगे क्या करना है ये देखिए दो फंदे हमारे इस साइड बच गए और दो फंदे हमारे इस साइड बच गए और ये देखिए फोटी फंदे हमारे ये बीच में है यहां से हमने स्टार् ते हुए हम उपर तक आ गई हैं अब देखिए ये पूरी रो में उतार के साइड आ गई हूँ अब हम इनको भी बना लेंगे द्यान से देखिए ये हमने ये हमारे हो गए फोटी थे फोटी टूफन्दे हो गए इस रो को मैं ऐसे ही उतार के उंटा उंटा कम्प्लीट करूँगे इसको मैं बना लेती हूँ देखिए पूरी रो मैं उतारती हूई एंड तक आ गई हूँ ये दो फन्दे हैं इनको भी हम इसी में बना लेंगे इस देखिए ये हमारे हो गए फोटी फोर फन्दे इस देखिए सारे ही फन्दे हमारे सकलर के हो गई हैं अब उपर हम इस देखिए फस्ट वाला ऐसे उतार लेंगे अब हम इसको सीधा बनाएंगे दियान से देखिए एसे हम इसको सीधा सीधा मैं इस रो को उतार लेती हूँ कम्प्लीट करूँगी मैं इसको इस देखिए पूरी रो मैंने उतार दी एक रो मैंने उतार दी यह कम्प्लीट हमारे फन दे होने के बाद अब देखे इस side से दूसरी row है इसको मैं उल्टा उल्टा बनाऊंगी यह देखिए यह उल्टा उल्टा बना दिया इस row को भी मैं ऐसे ही बना के complete करूंगी उसके बाद सीधी side से row बनाऊंगी और एक उल्टी side से तो friends मैं इसमें 4 row उतार लेती हूँ फिर मैं आपको आगे का बताओ यह देखिए 4 row मैंने इसमें उतार ली है दोनों side से ऐसी look आई है अब friends अगर आपको इसमें एक color और लगाना है जैसे हमारे पास कोई उन बच जाती है अगर आपको एक color और एड करना है तो आप यहां पे border दूसरे color का बना सकते हो मैं इसी को लगाऊंगी उपर और यह देखिए यह thread हमने यहां पे छोड़ा था यह मेरा complete करूंगे यह देखिए तो इस रो को मैं complete करती हूँ यह देखिए पूरी रो मैंने उतार के complete कर लिए color हमने इसमें add कर लिया है आपको इस और color भी इसमें लगा सकते हो अब friends हम इसका border बनाएंगे तो border देखिए हम ऐसे बनाएंगे देखिए दो फंदे में उल्टे बनाएंगे thread पीछे करूंगे और दो फंदे में सीधे बनाएंगे आप एक सीधा एक उल्टे का border भी बना सकते हो दो उल्टे thread पीछे और दो सीधे thread अपनी तरफ दो उल्टे thread पीछे और दो सीधे ये पूरी रो मैं ऐसे ही complete करूंगे इसको मैं कर लेती देखिए last में आ गई हूं मैं दो उल्टे और दो सीधे जो friends इस side सीधे हैं जो इस side जो सीधे हैं वो इस side हमें उल्टे बनाने हैं एक बार देख लीजे फिर मैं इसको complete करके दिखाऊंगी ये दो इस side के सीधे थे तो दो हम उल्टे बना देंगे thread को पीछे करेंगे और इनको हम सीधा बनाएंगे ये आपको अलग से दिखाई देंगे thread अपनी तरफ करेंगे ये हम उल्टा बनाएंगे ये हम सीधा बनाएंगे ये देखी ये आपको अलग से दिखाई देंगे तो ये पूरी रो हम ऐसे ही उतारेंगे एक smart सा उपर border बनाएंगे ये देखी जितना आपको बड़ा पसंद है तो आप बड़ा बना लीजिए मैं इसको complete करके फिर मैं आपको दिखाऊंगी हम इसक साइड से उल्टे हैं वो इस साइड से हमें सीधे दिखाई देंगे ऐसे ही आपने इसको बनाते जाना है तो मैं इसको complete कर लेती हूं ये देखिए ये 1.5 इंच का मैंने इसमें border बना लिया है अगर आपको इससे बड़ा बनाना है तो बड़ा बना सकते हूं ये देखिए ऐसी इसकी लुकाई है दोनों साइड से एक जैसा है अब हम इसको सारे इफंदे हम बंद कर देंगे तो देखिए और इसको इसके उपर से ऐसे उतार देंगे फिर से देखिए सारे इफंदे हम ऐसे बंद कर देंगे पीछे वाले को इसके उतार देंगे इसे हमारे इफंदे बंद हो जाएंगे तो मैं ये सारे इफंदे ऐसे की करके सारे इफंदे मैं ऐसे बंद कर लूộंगे उसके बाद फिर हम इसके सिलाई करेंगे, यह मैं कर लेती हूँ, यह देखिए मैं बिल्कुल एंड में आ गई हूँ, सारे ही फंदे हमने बंद कर लिये हैं, यह देखिए, इसमें बढ़ा रखेंगे, इसी से हम अपने शिलाई करेंगे, यह देखिए, थोड़ा सा मैंने फ्रेड़ से मी इह ले लिया है, इसमें से निकाल के इसको पक्का करतेके, कि देखिए इस तरह से इसकी लुक आई है इसकी इतने पार्ट की हमने सिलाई करनी है यहां से उपर से और यह इसकी नीचे से ऐसे करनी है तो हम इसको यह पार्ट हमारा नीचे आएगा और यह हमारा एड़ी आएगी यहां पे और यह उपर आएगा ऐसे हमने इसकी सिलाई करनी है । देखिए सुई में मैंने ठ्रेड में डाल लिया है अब देखें बहुती सफाई के साथ हम इसकी सिलाई करेंगे यह जो हमारी यह देखिए एक चैन सी बनती जाएगी इसमें से हम आमने सुई निकालनी एक बार इस साइड से और एक बार इस साइड से यह देखिए यह आपको अलग से दिखाई देगी यह देखिए एक बार इस साइड से एक बार फिर इस साइड से यह देखिए सीध इस साइड से भी बहुती सफाई के साथ हमारा यह सिलेगा तो फ्रेंड्स मैं इसको यहाँ तक सील लेती हूँ फिर हम इसके ऐसे सिलाई करेंगे फिर मैं इसको सिधा करके दिखाऊंगे देखिए मैं इसको सीलती हुई बिल्कुल उपर तक आ गई हूँ और ये हमने थ्रेड को पका कर दिया है थोड़ा सा आप इसको ऐसे अंदर करके ताकि बिल्कुल इसके उड़ने के चांस ना रहे ऐसे अंदर करके आप इसको काट देजिए अब मैं आपको इसको सिधा करके दिखाऊंगे ये देखिए फ्रेंड्स बनने के बाद ऐसे इसकी लुकाई है आप इसके उपर यहाँ पर दूसरा कलर भी लगा सकते हो का उपर बॉर्डर में यूज किया है ये देखिए इसमें फ्रेंड्स अंगुठा नहीं बनाया है अगर आपको इसी डिजाइन के बनानी है तो मैंने अपने चैनल पे रेड और वाइट कलर में बना रखी है सेम ये डिजाइन है लेकिन उसमें अंगुठा है आप उसे भी बना सकते हैं ये देखिए ये इसकी बैक है ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारे पेर में आई हुई है और चार और पांच नंबर पेर के लिए तो ये बहुत ही आसानी से आ जाएगी और आप इस सोक्स को बनाके आप शोजवयगारा में भी पैन सकते हो ये एंकल लेंथ की है और बहुत ही इसकी देखिए स्मार्ट बनी है और बहुत ही अच्छी इसकी लूक आई है तो फ्रेंड्स आपको इस सोक्स कैसी लगी मुझे कोमेंट करके जरूर बताइए और अगर आपको इस पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक कर लीजिए चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आ आई चैनल देखे फ्रेंड्स आज मैं आपको यह बिल्कुल ही आसान तरीके से यह एंकल लेंथ की सोक्स बनाने सिखाऊंगी यह देखे बिगनर्स भी इसको आसानी से बना सकते हैं और आप जैसे आपके पास उन बच जाती है थोड़ी थोड़ी तो इस सोक्स में आप बह इसी और कलर का भी बना सकते हो वह तब भी बहुत ही स्मार्ट इसकी लुक आएगी यह देखे फ्रेंड्स बहुत ही सुन्दर इसका डिजाइन है और इसी डिजाइन में मैंने अंगुठे वाली भी शोक्स बना राखी है अगर आपको इसमें अंगुठा बनाना है तो वह आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो यह देखिए बनाने में बहुत ही आसान है तो फ्रेंड्स इसका डिजाइन पूरा सीखने के लिए कंप्लीट वीडियो देखिए तभी आपकी समझ में आएगी कि इसको मैंने कैसे बनाया है बहुत ही आसान तरीके की सोक्स है और अगर आपको यह पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक कर लीजिए चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो फ्रेंड्स चलते हैं वीडियो को बनाना झाले है